अब कहानी बढ़ेगी क्रेब्स साइकिल की। तैयार हैं आप? बहुत मजे आने वाले हैं। बीस मिनट मुझे आपके चाहिए। इसे सबसे पहले फ्लाइट मसल्स ऑफ बर्ड्स में देखा था, क्योंकि वहाँ बहुत माइटोकॉन्ड्रिया है, खूब क्रेब्स साइकिल चलती है हैंस क्रेब ने, इसीलिए इसे क्रेब साइकिल कहते हैं। इसमें ज़्यादातर जो है वो एसिड्स बनते हैं जिनमें three C O O H groups हैं, इसीलिए ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल कहते हैं। और पहला स्टेबल कंपाउंड सिट्रिक एसिड बनता है, इसीलिए सिट्रिक एसिड साइकिल कहते हैं। अभी सब समझ आएगा। और ये भी माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में ही होती है। कैसे होती है पहले साइकिल समझ लेते हैं, फिर ये सब तो दो मिनट का काम है। सो, कहानी शुरू होती है एक एसिटाइल कोएंजाइम ए से। ऑफ कोर्स दो बने हैं इसके मॉलिक्यूल, तो दो बार क्रेब्स साइकिल होगी, इसकी भी फिर दूसरे वाले मॉलिक्यूल की भी, पर अभी मैं इसकी बता रही हूँ। अब इसको सिट्रिक एसिड बनाना है या सिट्रेट, एक ही बात है, सिट्रिक एसिड लिखो या सिट्रेट। ये एक सिक्स कार्बन कंपाउंड है, तो अगर मुझे टू कार्बन कंपाउंड से सिक्स कार्बन कंपाउंड चाहिए तो मुझे फोर कार्बन और चाहिए, वो कौन देगा? इसी माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर ऑक्सैलो एसिटिक एसिड होता है जो फोर कार्बन कंपाउंड है। ये कहता है आप मेरे से उधार ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन लौटा <laughs> जरूर देना। तो ये इसके साथ जुड़कर ये बना देता है। ये कैसी रिएक्शन है? यहाँ पर सी ओ टू रिलीज नहीं हुआ, एच हाइड्रोजन रिलीज नहीं हुआ, हाइड्रोजन ऐड नहीं हुआ, बस ये दोनों कंडेंस हो गए, जुड़ गए। एंजाइम कौन सा लगेगा? सिट्रिक एसिड बनाना है यानी सिट्रेट, और उसको बनाना है, सिंथेसाइज करना है तो सिट्रेट सिंथेज एंजाइम। एक वाटर मॉलिक्यूल भी यहाँ पर ऐड हो जाता है। This is the first reaction. अब कई बुक्स में टेन रिएक्शंस लिखे हैं, कई बुक्स में एट रिएक्शंस लिखे हैं, मैं पूरी टेन बताऊंगी और एट क्यों है वो भी फंडा बताऊंगी। अब इस सिट्रेट से आइसोसिट्रेट बनता है और इस आइसोसिट्रेट से अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड बनता है। ये भी ऑफकोर्स सिट्रेट ही है तो सिक्स कार्बन है, बट ये फाइव कार्बन होता है। बट एक्चुअली क्या होता है, इनके बीच में भी एक कंपाउंड बनता है थोड़ी सी देर के लिए, जिसे सिस अकोनिटिक एसिड या अकोनिटेट कहते हैं। तो कई बुक्स इसको बहुत अनस्टेबल है इसीलिए मानती नहीं है, तो वो सीधे ये वाला स्टेप लिख देते हैं। इस पूरे को स्टेप नंबर टू मान लेते हैं। आप इसको वैसे टू मान सकते हो, इसको थ्री मान सकते हो, राइट। तो मैं इसको टू ही मानती हूँ और इसको थ्री मानती हूँ, हम तो पूरी डिटेल पढ़ेंगे। यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर सिर्फ आइसोमेराइजेशन हो रहा है, दोनों रिएक्शन में सिर्फ आइसोमेराइजेशन। और ये जो पानी अंदर जाता है ना, ये यहाँ बाहर निकलता है और फिर अंदर घुस जाता है, यानी कुल मिलाकर अभी तक वन वाटर मॉलिक्यूल ही यूज हुआ है ओवरऑल। एंजाइम कौन सा लगेगा? अकोनिटिक, अकोनिटेज, अकोनिटेज दोनों ही रिएक्शन में सेम एंजाइम लगता है, सेकंड और थर्ड में। तो ये पहला एंजाइम हो गया और वो एक और एंजाइम हो गया। अब इसी तरह से जब यहाँ से ये बनता है तो एक्चुअली बीच में एक सब्सटेंस बनता है जिसे ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड या ऑक्सैलोसक्सिनेट कहते हैं।
तो कई बुक्स में से डायरेक्ट बना देते हैं, बट एक्चुअली ऐसे ही बनता है। So this is step number four, this is step number five, ठीक है। तो वैसे टेन होने थे पर एट ही रह जाते हैं क्योंकि ये दो स्टेप्स गायब होते हैं। अब यहाँ पर ये सिक्स कार्बन कंपाउंड है, इससे जब ऑक्सैलोसक्सिनेट बनता है, ये फाइव कार्बन कंपाउंड है, तो यहाँ पर सी ओ टू रिलीज हो जाती है। और प्लस जब इससे ये बनाना है अल्टीमेटली तो हमें हाइड्रोजन रिमूव भी करने हैं इसमें से। ध्यान से सुनो मैं क्या कह रही हूँ कि अल्टीमेटली क्या क्या होगा, यहाँ पर सी ओ टू रिलीज होगी और एन ए डी आएगा और वो इसमें से जो हाइड्रोजन निकलेंगे उसे पकड़ के इसमें रिड्यूस हो जाएगा एन ए डी एच टू में। अब सबका एक एक मॉलिक्यूल ही है, दो दो मॉलिक्यूल नहीं है, कंफ्यूज मत होना। तो ये देखो इसके अंदर दो कार्बन थे ना जुड़े हुए, दो सी ओ टू तो पहले ही निकाल दिए हमने जब लिंक रिएक्शन हुई, उसके बाद दो मॉलिक्यूल इसके मिले, उन दोनों में क्रेब्स साइकिल चलेगी तो दोनों से फिर ये सी ओ टू एक एक करके निकल जाएगी। तो इसके जो दो कार्बन थे उसमें से एक कार्बन को हमने सी ओ टू के फॉर्म में रिलीज कर दिया। मैं इस रिएक्शन को क्या कह सकती हूँ, सोचो। यहां पर डीकार्बोक्सिलेशन हो रहा है, डीकार्बोक्सिलेशन, और ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्यों? क्योंकि आइसोसिट्रेट में से निकल रहा है hydrogen. So this is oxidative decarboxylation reaction. Enzyme का नाम लिखना बड़ा आसान है, समझो। आइसोसिट्रिक एसिड जो है तो आइसोसिट्रेट, और इसमें से हाइड्रोजन निकाल रहा है तो डीहाइड्रोजिनेज। बिल्कुल कितना इजी है, जैसे लिंक रिएक्शन में पायरुविक एसिड से हाइड्रोजन निकल रहा था तो पायरुवेट डीहाइड्रोजिनेज, कुछ वैसा ही। So this is the fifth step. अब इससे बनता है succinyl coenzyme A, succinyl coenzyme A, और ये फोर कार्बन कंपाउंड है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, फाइव कार्बन से फोर कार्बन कंपाउंड बनना है, यानी फिर से एक सी ओ टू रिमूव हो गया, एक सी ओ टू फिर से रिमूव हो गया, यानी ये भी क्या है, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। और जब इससे ये बनाना है तो यहाँ पर फिर से हाइड्रोजन निकलते हैं, इसमें से रिमूव होते हैं, उसे पकड़ता है एक एन ए डी, वो चेंज होता है एन ए डी एच टू या एच प्लस, एक ही, वो एक ही बात है, कैसे भी लिखो। यानी इसका भी ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो ये भी कैसी रिएक्शन है, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन है। तो स्टेप नंबर फाइव और सिक्स दोनों ऐसे ही होते हैं। एंजाइम, चलो आप लिखवाओ मुझे, लिखवाओ लिखवाओ, अब आप खुद लिखवा दोगे। इसमें से निकालना है ना, तो अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड डीहाइड्रोजिनेज या अल्फा कीटोग्लूटरेट भी बोल सकते हो, ग्लूटरिक एसिड नहीं बोलना है तो। पर यहाँ कोएंजाइम ही लगेगा स्टूडेंट्स, क्योंकि इसमें कोएंजाइम नहीं है, इसमें है, तो यहाँ एक कोएंजाइम ऐड भी हो जाता है। हो गया, दिस इज सिक्स स्टेप। अब इसके बाद, इसके बाद इसके जो दोनों कार्बन थे वो तो हमने हटा दिए ना, सी ओ टू, सी ओ टू वो तो रिलीज कर दिए। फिर अब उधार भी तो चुकाना है, तो इससे वापस बनाना है मुझे। तो पहले बनेगा सक्सिनिक एसिड यानी सक्सिनेट, ट्रिक से अभी याद कराऊंगी, फिर बनेगा फ्यूमरेट, फिर बनेगा मैलेट। देखो कितनी मेहनत करनी पड़ती है भाई, उधार चुकाने की नियत होनी चाहिए, और फिर जाके वापस बनेगा ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। पर अब यहाँ कोई कार्बन रिमूव नहीं होगा क्योंकि ये भी फोर कार्बन है, ऑफ कोर्स ये सब फोर कार्बन ही होते हैं। जब इससे ये बनता है ना तो एक जी डी पी आती है, उसमें इसका फॉस्फेट जुड़ता है तो ये जी टी पी बना लेता है, ए टी पी नहीं जी टी पी। पर हमारा सेल जी टी पी को नहीं जानता, तो तुरंत इसका फॉस्फेट लेने के लिए ए डी पी आती है और वो ए टी पी बना लेगी, यानी इनडायरेक्टली एक ए टी पी यहाँ बन गई। ये डायरेक्ट ए टी पी बन रही है, एन ए डी एच टू वगैरह नहीं बन रहा है कोई इनडायरेक्टली। इसे सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन कहेंगे, phosphorylation. This is step number seven. यहाँ एंजाइम क्या लगता है? यहाँ पर एंजाइम लगता है सक्सिनाइल कोएंजाइम ए सिंथेज। अब हालांकि ये एंजाइम सक्सिनाइल कोएंजाइम ए को बना नहीं रहा, पर ऐसा लिखते हैं। नाउ अब क्या होगा, सक्सिनेट से जब फ्यूमरेट बनता है तो फिर इसमें से हाइड्रोजन रिमूव होना है, यानी इसका ऑक्सीडेशन होना है। अब उसे पकड़ने एन ए डी नहीं आएगा, अब एफ ए डी आएगा, एफ ए डी प्लस, उससे एफ ए डी एच टू या F A D H H plus बनेगा, ये बनेगा। एंजाइम का नाम क्या लिखूं, लिखवाओ, खुद से लिखवाओ। सक्सिनेट से निकालना है हाइड्रोजन तो सक्सिनेट डीहाइड्रोजिनेज। देखो कितना इजी तो है, सक्सिनेट डीहाइड्रोजिनेज। कैसी रिएक्शन है? ऑक्सीडेशन रिएक्शन है, डीकार्बोक्सिलेशन नहीं, सिर्फ oxidation reaction. This is step number eight. अब फ्यूमरेट से मैलेट बनना है तो कुछ भी और नहीं टूटता डांटता, मतलब कोई हाइड्रोजन वाइड्रोजन रिमूव नहीं होते, ऑक्सीडेशन रिडक्शन कुछ भी नहीं होता है, बस एक वाटर मॉलिक्यूल ऐड होता है बस। इसे कहते हैं फ्यूमरेज एंजाइम, क्योंकि फ्यूमरेट को तोड़ रहा है तो फ्यूमरेज एंजाइम। हाँ, लेकिन मैलेट से ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनना है तो फिर यहाँ पर हाइड्रोजन रिमूव होता है, उसे पकड़ने के लिए फिर एन ए डी वापस एक्टिव हो जाता है, फिर एन ए डी एच टू बनाता है फिर से। और एंजाइम का नाम अब आप खुद लिखवाओ मुझे, मैलिक एसिड से हाइड्रोजन निकालना है तो malate dehydrogenase, dehydrogenase. So this is step number eight, this is nine and this is ten. यानी अगर आप ध्यान से देखो, सिर्फ एक एसिटाइल कोएंजाइम ए की कहानी है ये, वन क्रेब साइकिल है ये, वन क्रेब साइकिल। तो इसमें फॉर्मूला है थ्री टू वन। क्या है? Three two one, three two one, three two one, three two one, three two one मतलब three N A D H two बन रहे हैं, देखो इधर इधर और इधर। So three N A D H two बन रहे हैं, टू सी ओ टू निकल रहे हैं, ये देखो इधर और इधर। So two C O two, one F A D H two मिल रहा है, ये रहा वन F A D H two, और वन ही मिल रही है ए टी पी।
एक क्रेब्स साइकिल से ये सब कुछ हमें मिलता है from one Krebs cycle. But अगर वन ग्लूकोज की बात करें तो उससे टू पायरुविक एसिड बने थे, उससे टू एसिटाइल कोएंजाइम बने थे, दोनों मॉलिक्यूल क्रेब्स साइकिल में जाएंगे तो इन सब का डबल मिलेगा हमें। अगर वन ग्लूकोज की बात करें तो इन सब का डबल मिल जाएगा, ठीक है, बट एक क्रेब्स साइकिल में ये सब मिलता है। तो फॉर्मूला है थ्री टू वन। अब इससे हमें एनर्जी वैसे अगर हम कैलकुलेट करें, क्योंकि आगे जाकर ये चेक को हम कैश तो करवाने वाले हैं, तो हमें कितनी एटीपी मिलेगी? देखो यहाँ से एक से थ्री मिलती तो थ्री थ्री ज़ा नाइन एटीपी, ठीक है। एफ ए डी एच टू से टू एटीपी मिलती है, एक एफ ए डी एच टू से टू मिलती है, जैसे एक एन ए डी एच टू से थ्री मिलती है, तो यहाँ पे टू एटीपी और वन एटीपी तो डायरेक्ट मिल ही रही है, यानी कि वन क्रेब्स साइकिल से कितनी एटीपी मिलेगी? Nine plus two plus one, twelve ATP after ETS, of course पूरा सबके सब सारा रेस्पिरेशन होने के बाद। लेकिन वन ग्लूकोज से में तो दो क्रेब्स साइकिल काम आने वाली है, यानी टोटल ट्वेंटी फोर एटीपी मिलेगी। पर रेडीमेड तो हमें यही मिलती, एक क्रेब्स साइकिल से एक तो दो क्रेब्स साइकिल से दो। हर वर्ड समझ में आ गया। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है किस स्टेप पर सी ओ टू रिलीज होता है, कहाँ कहाँ एन ए डी एच टू बनता है, कहाँ एफ ए डी एच टू बनता है। अब ये जितने भी एंजाइम्स मैंने बताए ये सब इसी माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में ही रहते हैं, रहना भी चाहिए ना, क्योंकि वहीं तो क्रेब्स साइकिल हो रही है। लेकिन ये वाला जो एंजाइम है सक्सिनेट डीहाइड्रोजिनेज, जिसे ऐसे भी लिख सकते हैं एस डी एच, सक्सिनेट डीहाइड्रोजिनेज, ये मिलता है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर। और ये फेवरेट क्वेश्चन है, ये मैंने आपको cell the unit of life में भी पढ़ाया था, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे। All enzymes of Krebs cycle are found in mitochondrial matrix except succinate dehydrogenase. इसे पॉज करके आप सबको अच्छे से ड्रॉ करना है, खुद से बनाना है। चलिए, so now it is very very easy for you, कुछ भी मुश्किल नहीं है। फटाफट से हम देखते हैं। ऑक्सैलो एसिटिक एसिड एक्सेप्टर मॉलिक्यूल है एसिटाइल कोएंजाइम ए का। सबसे पहले एसिटाइल कोएंजाइम ए और ऑक्सैलो एसिटिक एसिड कंडेंस होंगे, एक वाटर मॉलिक्यूल ऐड होगा तो सिट्रिक एसिड बनेगा। देन सारे enzymes are present in the matrix except S D H, ये भी हम बात कर चुके हैं। यह हमारा एम क्या है? हमारा एम है कि एसिटाइल कोएंजाइम से सारे कार्बन रिमूव कर दें एज सी ओ टू, और उसके सारे हाइड्रोजन भी निकाल लिए। देखो ना, निकाले ना हमने हाइड्रोजन एक एक करके, यहाँ दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, यानी सारे हाइड्रोजन निकाल के उससे N A D H two, F A D H two बना लिया। रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन एटम्स, उसे ट्रांसफर किया N A D F A D को ताकि उन्हें रिड्यूस कर दें N A D H two, F A D H two में, ताकि वो आगे जाकर ई टी एस में काम आए और ए टी पी बनाए। सो, चाहे प्रोटीन टूटे, चाहे कार्बोहाइड्रेट, चाहे फैट, क्रेब्स साइकिल होती ही होती है। जी हाँ स्टूडेंट्स, जब शुगर्स टूटती हैं तो glycolysis link reaction Krebs cycle ऐसे चलती है कहानी। पर जब फैट टूटता है या प्रोटीन टूटता है तो ग्लाइकोलिसिस नहीं होता, पर क्रेब्स साइकिल तो तीनों में होती है। So this is the Krebs cycle. अब ये सारे स्टेप्स मैं आपको बता चुकी हूँ।
ठीक है, अब खुद से रीड करना, सब कुछ समझ में आ जाएगा, एवरीथिंग एवरीथिंग। तो थ्री पॉइंट्स हैं जहां पर एनएडी को रिड्यूस करके एनएडीएच2 बनाया है और वन पॉइंट है जहां पर एफएडी को रिड्यूस करके एफएडीएच2 बनाया है। लगातार ऑक्सैलो एसिटिक एसिड वापस भी चाहिए, so this we have discussed. अब यहां पर भी वही प्रॉब्लम होगी कि एनएडी एफएडी लगातार कंज्यूम होते जा रहे हैं, तो हमें जब हम ईटीएस में भेजेंगे ना एनएडीएच2 को एफएडीएच2 को, ताकि हम उससे एटीपी बनाएं, तो हम उन्हें वापस से रीऑक्सीडाइज करेंगे एनएडी एफएडी में, ताकि ये रिएक्शंस लगातार चलती रहें। Alright, so this is what is written here, that it requires regeneration of NAD FAD also. अब ये है एनसीईआरटी में, यहाँ पर इन्होंने बिट्स एंड पीसेस में साइकिल बनाई है। यहाँ इन्होंने कहा नहीं, यहाँ से देखते हैं एसिटाइल कोएंजाइम में टू कार्बन कंपाउंड है, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड के साथ मिलेगा, सिट्रिक एसिड बनाएगा। अब यहाँ इन्होंने वो स्टेप उड़ा दिया, आइसोसिट्रिक एसिड बनता है, फिर अल्फा कीटोग्लूट्रिक एसिड बनता है, इस समय पर एक सी ओ टू रिलीज होता है, एक एन ए डी एच टू बनता है। फिर इससे फोर कार्बन कंपाउंड सक्सिनाइल कोएंजाइम में बनता है, इन्होंने उड़ा दिया, गायब कर दिया, तो उससे भी एक सी ओ टू और एक एन ए डी एच टू बनता है, यहाँ बन जाएगा सक्सिनाइल कोएंजाइम में। और जब सक्सिनाइल कोएंजाइम से सक्सिनिक एसिड बनता है तब एक जी टी पी बनती है, जिससे फाइनली फिर एक ए टी पी मिल जाती है। और फिर यहाँ उड़ा दिया है, पर सक्सिनिक एसिड के बाद यहाँ पर फ्यूमरेट बनेगा, और जब फ्यूमरेट बनता है तो फिर से एक एफ ए डी एच टू बनता है, फिर फ्यूमरेट से मैलेट बनता है, और फिर मैलेट से ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, तब यहाँ वापस एन ए डी एच टू बनता है, right. So this I have explained you. अब इसकी रिएक्शन कैसे लिखेंगे, देखो एनसीईआरटी में क्या किया है, एनसीईआरटी में पायरुविक एसिड से काउंटिंग शुरू करी है, तो एक पायरुविक एसिड से एक एसिटाइल कोएंजाइम में बनेगा तो एक सी ओ टू रिलीज होगी, एक एन ए डी एच टू बनेगा, एक कोएंजाइम में ऐड होगा। तो इन्होंने ना यहां से यहां तक की रिएक्शन लिखी है। एक्चुअली तो यही है सिट्रिक एसिड साइकिल, यही है क्रेब्स साइकिल, वो लिंक रिएक्शन है, पर एनसीईआरटी में इस तरह से कैलकुलेशन किया है, इस तरह से रिएक्शन लिखी है। देखो कितनी सिंपल है लिखना। मुझे पायरुविक एसिड से पहले एसिटाइल कोएंजाइम है और फिर फाइनली सी ओ टू बनाना है। बताओ कितने सी ओ टू बनेंगे, इसमें थ्री कार्बन है, एक मॉलिक्यूल की बात कर रही हूँ, इससे एक सी एसिटाइल कोएंजाइम में बना, यानी एक सी ओ टू बाहर निकल गया, और फिर उससे दोनों सी ओ टू बाहर निकल गए, तो टोटल थ्री सी ओ टू बाहर निकले, एक लिंक रिएक्शन में और दो क्रेब्स साइकिल में। अब जब मैंने ये किया था तो एक एन ए डी यहाँ यूज हुआ था लिंक रिएक्शन में और तीन एन ए डी क्रेब्स साइकिल में यूज हुए थे, यानी फोर एन ए डी प्लस जब थे तो उससे four N A D H plus H plus यानी ये बने थे, ठीक है। और क्रेब्स साइकिल में वन एफ ए डी भी काम आया था, वन लिखो या मत लिखो एक ही बात है, तो उससे one F A D H two बन गया था, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टली ए टी पी नहीं ना बनी थी ना यूज हुई थी, लेकिन यहाँ पर एक एटीपी बनी है जीटीपी से जो एटीपी बनी है, और अगर एटीपी बनानी है एक तो उसके लिए मुझे एक एडीपी प्लस एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट भी चाहिएगा।
ठीक है, प्लस दो जगह पानी यूज हुआ है, वाटर ऐड हुआ था, एक फर्स्ट रिएक्शन में और एक जब फ्यूमरेट टूटा था इनटू मैलेट, तो दो वाटर मॉलिक्यूल्स भी लगे। अब चेक कर लो रिएक्शन एनसीईआरटी वाली है क्या सही। देखो pyruvic acid four N A D plus, one F A D plus, A T P plus P I plus two water molecule, इससे मिले three C O two, four N A D H two, one F A D H two, one A T P. और ये सब कुछ हो रहा है इन द माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, क्योंकि लिंक रिएक्शन भी वहीं हो रही है। आ गया समझ में? मजे आ गए कि नहीं आ गए, पहले तो ये बताओ। चल, सो ये है पूरे सारे स्टेप्स वन बाय वन। अब इसकी ट्रिक, ट्रिक है can I keep selling substances for money officer. एक जूनियर ने अपने सीनियर से पूछा, यानी सबसे पहले सिट्रेट बनेगा, फिर आइसोसिट्रेट, फिर alpha ketoglutarate acid, succinyl coenzyme A, succinate, fumarate, malate, oxaloacetate, और फिर ये एसिटाइल कोएंजाइम ए के साथ जुड़ेगा और फिर से बनाएगा citrate. And the cycle keeps on and on and on and on. यहाँ मेन कंफ्यूजन एस एस में हो सकता है, तो पहले जीवन में कोशिश करिए फिर सक्सेस मिलती है। तो पहले कोशिश यानी सक्सिनाइल कोएंजाइम ए, फिर सक्सेस मिलेगी यानी सक्सिनेट। याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। या बीच वाले स्टेप्स नहीं लिखे मैंने। नाउ इसके एंजाइम्स की trick. So at disco devil sipped down five drinks, सदियों पुरानी ट्रिक है। इसमें जितने भी एस हैं वो सिंथेज है, यानी ये और ये, और जितने भी डी हैं वो डीहाइड्रोजिनेज हैं, जैसे citrate synthase, isocitrate dehydrogenase, alpha ketoglutaric acid dehydrogenase, succinate dehydrogenase और मैलेट डिहाइड्रोजिनेज। बाकी ये फ्यूमरेज था, यहाँ सक्सिनाइल कोएंजाइम सिंथेज था और ये अकोनिटेज था, right. Now three N A D H two, one F A D H two, one A T P या जी टी पी एक टर्न ऑफ टी सी ए साइकिल से मिली है, यानी टोटल ट्वेल्व ए टी पी आगे जाकर फाइनल मिलेंगी। N A D H two third, fourth और लास्ट स्टेप में निकला है। अब आप कंफ्यूज मत होना, ये थर्ड फोर्थ कब कह रहे हैं, जब हम एट स्टेप्स मानेंगे, अदरवाइज वो चेंज हो जाएगा नंबरिंग, ठीक है। F A D H two, C O two, substrate level, please ध्यान रखना इसमें एट स्टेप्स मान रहे हैं। नाउ वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल से क्या क्या हो रहा है, उसके लिए दो बार क्रेब्स साइकिल चलेगी क्योंकि दो एसिटाइल कोएंजाइम में बने हैं, तो एक क्रेब्स साइकिल से थ्री टू वन यानी थ्री टू और वन ये सब मिलता है, ट्वेल्व एटीपी मिलती है। लेकिन वन ग्लूकोज की बात करेंगे तो ये सब कुछ जस्ट डबल हो जाएगा, जस्ट डबल। नाउ एनसीईआरटी में कैसे लिखा है कि ग्लूकोज ब्रेकडाउन करके क्या-क्या देता है, ये एनसीईआरटी में दिया और स्टूडेंट्स बड़ा कंफ्यूज होते हैं। एक्चुअली यहाँ पर इन्होंने लिंक रिएक्शन और क्रेब्स साइकिल को ज्वाइन करके बताया है। तो एटीपी तो सिर्फ क्रेब्स साइकिल में मिलती है, तो दो एटीपी से, आई मीन दो क्रेब्स साइकिल से दो एटीपी मिलेंगी, क्योंकि हम ग्लूकोज की बात कर रहे हैं तो दो बार लिंक रिएक्शन होगा और दो क्रेब्स साइकिल चलेंगी। तो वन क्रेब्स साइकिल से वन एटीपी, टू क्रेब्स साइकिल से टू एटीपी। ऐसी वन क्रेब्स साइकिल से वन एफएडीएच टू, तो टू से टू हो गए। अब वन क्रेब्स साइकिल से थ्री एनएडीएच टू मिलते थे और वन लिंक रिएक्शन से एक और मिलता था, यानी टोटल फोर मिलते थे, पर ये दो बार होगा तो एट मॉलिक्यूल्स। और वन क्रेब्स साइकिल से टू सी ओ टू मिलती थी तो टू क्रेब्स साइकिल से फोर सी ओ टू निकलेगी, और वन लिंक रिएक्शन से वन सी ओ टू निकलती थी तो दो से दो निकलेंगे, यानी टोटल सिक्स हो जाएगी। मतलब बेसिकली इन्होंने क्या किया है, ये वाली जो रिएक्शन थी ना, ये ये तो एक पायरुविक एसिड की कहानी है, पर ग्लूकोज से देखोगे तो दो पायरुविक एसिड, तो इन सबको डबल कर दिया, तो six C O two, eight N A D H two, two A T P और टू F A D H two, ऐसे कर कर एनसीईआरटी में लिखा है, जो स्टूडेंट्स को बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होता है, right. So please have a look. All right students, तो अभी तक हमने क्या कर लिया, अगर आप ध्यान से देखें कि ग्लूकोज से सी ओ टू निकला है, eight molecules N A D H two, two molecules F A D H two, two molecules of A T P. अभी तक कहीं भी oxygen has not come into picture और ना ही हमें लार्ज नंबर ऑफ एटीपी मिली है। अभी अगर आप ध्यान से देखो तो हमें ग्लाइकोलिसिस से सिर्फ टू एटीपी मिली है डायरेक्टली। ये तो चेक है, इसका तो भरोसा नहीं है क्या होगा, देखेंगे आगे। नाउ लिंक रिएक्शन से हमें जीरो एटीपी मिली है, जीरो एटीपी, हाँ टू एनएडीएच टू मिले हैं। और क्रेब साइकिल से अगर दो बार क्रेब साइकिल होगी, ऑफकोर्स ये भी टू टाइम्स होगा, ये भी टू टाइम्स होगा, तो इससे हमें टोटल टू एटीपी मिली प्लस टू थ्री जा सिक्स एनएडीएच टू, क्योंकि हर बार तीन मिल रहे हैं और एक बार में एक यानी दो बार में दो एफ ए डी एच टू मिल रहे हैं। सी ओ टू की बात नहीं कर रहे हैं, यानी अभी तक हमें सिर्फ फोर एटीपी मिली है। हम वादा तो थर्टी एट एटीपी का कर रहे हैं, मिल हमें चार एटीपी रही है, ना तो अभी तक एटीपी मिला जो प्रॉमिस किया है, ना ऑक्सीजन यूज हुई क्योंकि एरोबिक रेस्पिरेशन कह रहे हो, और N A D H two, F A D H two जो बन रहे हैं इनका क्या रोल है वो भी समझ नहीं आया कि उनसे एटीपी कैसे बनेगी। तो हमारे दो उद्देश्य हैं, एक तो हमें उनसे भी एटीपी बनानी है और एक हमें उन्हें रीऑक्सीडाइज करना है ताकि फिर से एनएडी एफएडी मिले, ताकि लगातार ये Krebs cycle, link reaction, glycolysis सब कुछ चल पाए। ये सब कैसे होता है, all that and much more in the next class. बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आज सारी साइकिल्स खुद बनाइएगा, glycolysis, Krebs cycle, fermentation, and I will see you all in the next class. Till then a very happy learning and have a good day. Thank you.